हेलो नमस्कार, मैं प्रभात कुमार सेतु aspirants live में आप लोगों का welcome करता हूं। देखिए, Bihar Civil Court की परीक्षा न हुई, राम जी का वनवास हुआ। मतलब 14 साल के वनवास के समान जो है वो अभी प्रतीत हो रहा है, क्योंकि कोर्ट रीडर, क्लर्क की बात करें या प्यून के एग्जाम की बात करें, मतलब इतना लंबा वक्त हो चला है कि तमाम आप सारे छात्र छात्राएं जो है ये निराशा में जाने वाले थे। हम जैसे टीचर्स और फैकल्टीज भी निराशा में जाने वाले थे कि अब लगता है कि ये civil court exam नहीं कराने वाला, पैसा ठग के भाग गया, ऐसा लग रहा था। बस आपको मुझे ऐसा लग ही रहा था कि अभी अभी Bihar Civil Court ने तीन तीन नोटिफिकेशन की पीडीएफ जो है वो ऐसे दे मारी। अब ये क्या है तीन पीडीएफ, ये एक एक करके मैं बात करता हूं कि एग्जैक्टली किन बातों का इसमें खुलासा हो रहा है, क्या बातें इसमें कही गई हैं, साथ ही साथ इसमें क्या खुशखबरी और दुख खबरी का संगम है, यह भी अभी हम लोग जानने वाले हैं। क्या इससे एग्जाम के डेट का क्लू मिलता है, यह भी अभी हम लोग देखेंगे, और यह भी जानेंगे कि अब जब कुछ क्लू मिल गया है तो अब हमारा प्रिपरेशन टारगेट जो है वो क्या होना चाहिए और किस तरीके से जो है वो हमारी तैयारी जो है वो बचे हुए दिनों की होनी चाहिए। सुनिए, मैं अगर आपको बोलूंगा तो आप ये कहोगे कि हम लोग तो ऑलरेडी प्रिपेयर कर रहे थे, लेकिन अब जान लीजिए कि अब सिस्टम बदल गया है। कैसे, सुनिएगा जरा ध्यान से। सबसे पहले तो मैं बता दूं कि दो पीडीएफ ऐसी पीडीएफ है जिसमें यह बताया गया कि क्लर्क और प्यून, क्लर्क और प्यून इन दोनों को मिला के लगभग सवा तीन लाख कैंडिडेट, ठीक है, सवा तीन लाख कैंडिडेट का जो है फॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया है, फॉर्म रिजेक्ट कर दिया गया है, ठीक है। इसका मतलब इतने कैंडिडेट्स का कंपटीशन हुआ खत्म। जिनका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है उनके लिए मुझे बहुत दुख है। अगली बार से सोच समझ के और सही तरीके से कृपया फॉर्म, फॉर्म जो है वो फिल कीजिएगा बेटा, ठीक है। चलिए कोई नहीं, 3.25 का कंपटीशन कम हुआ है, मौके ज्यादा बढ़ चल, चले हैं। पहले ही दरोगा के चक्कर में कई सारे लोग civil court का एग्जाम छोड़ चुके थे, तो जितने लोग फॉर्म भरे तो उसमें कंपटीशन घट गया था। चलिए, तो ये तो एक ऐसी न्यूज है जो मतलब समझ लीजिए कि इसमें बारिश की फुहारें भी हैं और आग के गोले भी हैं, ठीक है। चलिए, लेकिन अब अगर आप देखेंगे तो दूसरी इंफॉर्मेशन ये है, और वो है कोर्ट रीडर के बारे में। किसके बारे में? कोर्ट रीडर के बारे में है। और यह बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है क्योंकि यह बहुत सारी कहानी कह रहा है। देखो क्या कहानी ये कह रहा है। इसने कहा कि भाई 60 सीटें लगभग और बढ़ा दी गई हैं, कोर्ट रीडर की 60 सीटें बढ़ा दी गई हैं।
ठीक है। अच्छा, कोर्ट रीडर की 60 सीटें का बढ़ना इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? चलो 60 सीटें बढ़ गई, क्या बात है भाई, ठीक है, बहुत अच्छा, thank you. लेकिन एक और बात समझिए, ये पूरे एग्जाम की कहानी रही है आज तक बिहार की कि अगर प्रीलिम्स और मेंस के बीच में सीटें बढ़ रही हैं, इसका यह मतलब है कि एक बार सीटें और बढ़ेंगी। और पूर्वानुमान भी पहले से भी था, और इन्हीं वजहों से जो है वो एग्जाम में क्या हो रही थी, देरी हो रही थी, क्योंकि सीटों को कोलैबोरेट करना था, उससे और कम्युलेट करना था। ठीक है, अब पता चला कि एग्जाम में क्यों देरी की जा रही थी ऐसे। ठीक है, अच्छा दूसरी बात मैं आपको एक, एक और बात बता देता हूं कि इसका यह मतलब है कि मेरिट आने से पहले एक बार और सीटें बढ़ाई जाएंगी। अब वो 10 बढ़े, 15 बढ़े, 5 बढ़े या 50 बढ़े, सीटें और एक बार बढ़ेंगी कोर्ट रीडर में। यहां पे एक और क्लू है, क्लू क्या है समझना। एक तो कोर्ट रीडर में सीटें बढ़ाई गई है, क्लू यह मिलता है कि क्लर्क और प्यून में भी सीटें बढ़ाई जाएंगी, नंबर वन, एक ये क्लू मिलता है। दूसरा क्लू क्या मिलता है, यह सर्वमान्य सत्य है और बहुत सारे लोग इस बात को जानते होंगे जो एग्जामिनेशन हमेशा देते रहते हैं और ये देखते रहते हैं कि जिन एग्जाम में देरी होती है, ठीक है, और अगर उसमें फॉर्म रिजेक्शन अगर आता है तो इसका यह मतलब है कि फॉर्म रिजेक्शन आया है तो बहुत जल्दी उससे, उसके डेट से नजदीक में ही एडमिट कार्ड आने वाला है। ठीक है, यह फॉर्म रिजेक्शन का नोटिफिकेशन देना इस बात का प्रमाण है कि अब एग्जाम का एडमिट कार्ड जो है वो आने वाला है, सेंटर की बुकिंग हो रही है, तभी इस सिचुएशन में रिजेक्शन लिस्ट जो है वो डाली गई ताकि कैंडिडेट की संख्या के हिसाब से एग्जाम कराया जा सके। यानी जाग जाइए, उस नींद से जाग जाइए जो दूसरों के द्वारा दी गई कुंभकर्ण सी। अब उस नींद से जागना होगा क्योंकि यह इस बात का प्रतीक है कि अब एग्जाम होने वाला है। एकदम सीरियसली मैं इस बात को बता रहा हूं, तो प्लीज इसके लिए रेडी हो जाइए। ठीक है, चलिए तीसरी बात मैं आपको एक और बता देता हूं कि ये सारी चीजें तो आप समझ गए। अब मेरी एक बात सुनना, क्या क्या हुआ। एक तो रिजेक्शन लिस्ट आया है, चेक करिएगा। दूसरा, कोर्ट रीडर की वैकेंसी बढ़ गई है। तीसरा क्लू यह मिलता है कि एग्जाम डेट जो है वो अब आएगा, यानी एडमिट कार्ड अब रिलीज होने ही वाला है। चौथी चीज ये कि आप ये मान के चलो कि लगभग एक महीने का आपके पास टाइम है और आपके पास क्लर्क प्यून के एग्जाम के लिए भी <coughs> सॉरी क्लर्क और प्यून के एग्जाम के लिए भी डेट आपके पास काफी कम है। और कोर्ट रीडर में तो पूरा डिस्क्रिप्टिव है भैया, पूरा कंप्लीट डिस्क्रिप्टिव, और क्लर्क में भी डिस्क्रिप्टिव का कुछ सेंस रहेगा। तो आप ये सारे एग्जाम की तैयारी के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है भाई, सुनो, एक महीने का एकदम टारगेट जो है वो सीरीज ला रहे हैं हम लोग, ठीक है। उसमें बस आप लोगों को यह करना है कि seven four eight one nine eight five double six nine आपको इस नंबर पे व्हाट्सएप करना है, ठीक है। आपको एक ग्रुप से जोड़ा जाएगा और वहां से आपको बताया जाएगा कि आप एक महीने के टारगेट बैच को ज्वाइन करेंगे जिसमें बढ़िया वाला डिस्क्रिप्टिव चलेगा और क्लर्क और प्यून के लिए तमाम जितना भी सब्जेक्ट है सारे सब्जेक्ट की धुआंधार क्लास, कॉन्सेप्ट क्लास और प्लस लगभग दस हजार क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जिसमें कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी होंगे, ये सारी चीजें कराई जाएंगी। तो फटाफट जाइए, इस ग्रुप से जुड़िए, इस नंबर पे मैसेज कीजिए और एग्जाम का नाम जरूर लिखिएगा कि क्लर्क के हैं कि प्यून के हैं कि कोर्ट रीडर के लिए, ठीक है। देखिए डिस्क्रिप्टिव का कॉपी अगर आप लिखोगे और चेक नहीं होगा तो कभी डिस्क्रिप्टिव का तैयारी अच्छे से नहीं होगा और ना ही अच्छा लिख पाओगे, न एसे न लेटर न प्रेसी। तो फटाफट जुड़िए, कनेक्ट होइए और एक नई शुरुआत करते हैं। इस जो अंदेशा दिया गया है, जो क्लू दिया गया है civil court के द्वारा, तो इस क्लू को मानते हुए हम लोग एग्जाम से ना चुके। कंपटीशन कमा है, मौका बढ़िया है, मौके को भुनाइए और 2024 में एक तरफ जो है वो सेंट्रल में सरकार बनेगी और दूसरी तरफ आपकी सरकार बनेगी, जब आप सरकारी नौकरी को जो है वो अपने कब्जे में ले लेंगे और मां बाप को वो कर दिखाएंगे जिसका सपना आपके मां बाप ने और आपने देखा था। मिलते हैं हम लोग अपने अगली क्लास में। Thank you so much.